हाय तो आज मैं आप लोग से चिकन रोल बनाने का रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो मैंने दो टमाटर को कट करके जार में रख दिया है। मिर्च को भी कट करके जार में रख देंगे। एक बाउल में बोनलेस चिकन रखा है। Two spoon ginger garlic paste, one spoon red chilli powder, one spoon salt डाल देंगे और फिर हमेशा की तरह मैगी मसाला। मैं अपनी हर रेसिपी में मैगी मसाला डालती हूँ क्योंकि इससे टेस्ट बहुत अच्छा होता है। टमाटर और मिर्च का मैंने पेस्ट बनाया था, उसको डाल दूँगी और फिर दही डाल दूँगी। दही डालने के बाद इसको अच्छे से इन सबको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। इसको मिक्स करने के बाद हाफ़ स्पून गरम मसाला डाल दूँगी और गरम मसाला डालने के बाद फिर से इसको मैं मिक्स कर दूँगी। तो मैंने अब इसमें थ्री स्पून ऑयल डाला है। ऑयल डालने के बाद मैंने एक घंटा के लिए इसको मैरिनेट होने के लिए रख दिया है। तो मैं अब पराठे के लिए आटा गूंद लेती हूँ। मैंने यहाँ पे मैदा लिया है और मैदे में मैंने वन स्पून सॉल्ट डाला है और हाफ़ स्पून खाने वाला सोडा डाला है। तो मैं अब इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल दूँगी। अब मैं सबको अच्छे से मिक्स करूँगी। मिक्स मिक्स करने के बाद मैं आटे को गूंद लूँगी। ये देखिए आटा। तो मैं अब इसको पाँच से दस मिनट तक ढककर छोड़ दूँगी। तो मैं यहाँ पे पराठे बना रही हूँ। मैं यहाँ पे लच्छा पराठा बनाऊँगी। अगर आपको, अगर आप चाहते हो तो सिंपल पराठा भी बना सकते हो, क्योंकि लच्छा पराठा बनाने में थोड़ा प्रोसेस है। तो यहाँ पे मेरा लच्छा पराठा तैयार है।
अब मैं इसको
तवे पे रख के दोनों साइड से अच्छे से सेक लूँगी। तो मैंने इसको दोनों साइड से अच्छे से सेक लिया है। अब मैं घी डाल के दोनों साइड से अच्छे से सेक लूँगी। तो मेरा यहाँ पे लच्छा पराठा तैयार हो चुका है। अब मैं अब मैं इसमें फ्राई पैन में थोड़ा ऑयल लूँगी। ऑयल लेने के बाद मैं इसमें मैरिनेट चिकन डाल दूँगी और चिकन को चिकन को फिर अच्छे से चलाऊँगी। चलाने के बाद इसको पाँच मिनट के लिए ढककर छोड़ दूँगी। ढकने के बाद तो मैंने पाँच मिनट के बाद खोल के देखा तो इसमें से पानी निकलने लगा था। अब मैं इस पानी को अच्छे से सुखा लूँगी। अब चिकन बहुत अच्छे से भुन चुका है। अब मैं इसमें कटे हुए प्याज डाल दूँगी। प्याज को डालने के बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। अब मैं इसको दो तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे ढककर छोड़ दूँगी। तो अब चिकन रेडी हो चुका है।
तो मैं एक बाउल लूँगी और बाउल में टमाटो सॉस अपने क्वांटिटी से और इसमें फिर चिल्ली सॉस, मेयोनीज सॉस अपने क्वांटिटी से डाल दूँगी और इस तीनों को डालने के बाद इसको अच्छे से मैं मिक्स करूँगी। मिक्स करने के बाद अब मेरा यहाँ पे सब कुछ रेडी हो चुका है और मैं यहाँ पे पराठे पे सॉस लगाऊँगी। मैंने पहले तैयार कर दिया था और इसके बाद मैं इसमें फ्राई चिकन रख दूँगी। चिकन रखने के बाद मैं इसमें कटे हुए कटे हुए टमाटर डाल दूँगी। उसके बाद मैं इसमें चाट मसाले, कटे हुए प्याज डाल दूँगी और प्याज डालने के बाद थोड़ा सा चाट मसाला डाल दिया। अब मैं इसको रोल बना दूँगी। अब मेरा रोल तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो एक बार ट्राई करें। ओके बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलते।